Good morning to all of you. आज का अपना टॉपिक है Measures of Dispersion, यानी अपकिरण के माप। अपकिरण के माप, Measures of Dispersion। पहले बात करते हैं अपन अपकिरण की। क्या होता है अपकिरण? अपन ने लास्ट क्लास में सांख्यिकी माध्य के बारे में पढ़ा था। तो माध्य क्या होता है? किसी भी समंक श्रेणी, एक समंक श्रेणी में एक ऐसा मूल्य होता है जो उस, अ, समंक श्रेणी का प्रतिनिधि होता है और प्रतिनिधित्व करता है। जैसे मान लो अपन ने पढ़ा था, जैसे सांख्यिकी माध्य है दो, चार, छह, आठ, दस, तो इस केस में इसका समांतर माध्य हो जाएगा छह, बारह, आठ, बीस, तीस, छह हो गया। तो इसका माध्य हुआ छह। तो छह क्या होता है कि ये छह इस समंक श्रेणी का प्रतिनिधि होता है और प्रतिनिधित्व कर रहा है, लेकिन इससे यह पता नहीं चलता कि ये प्रतिनिधित्व, इसका प्रसार और बाकी मूल्य से कितना है, कितना फैलाव और बाकी मूल्य से, और किस सीमा तक प्रतिनिधित्व कर रहा है, इसका पता नहीं चलता सांख्यिकी माध्य से। कैसे? जैसे मान लो छह, इससे कितना डिफरेंस है? माइनस चार का। इससे कितना डिफरेंस है? माइनस दो का। इससे कितना डिफरेंस है? प्लस दो का। इससे है प्लस चार का, यानी माइनस चार से प्लस चार तक डिफरेंस है। ठीक है, यानी समांतर माध्य, यानी माध्य क्या, ये माध्य से यह पता नहीं चलता है कि इसका फैलाव कितना है। तो इस फैलाव के माप को अपन क्या करेंगे? अपकिरण का माप कहेंगे। यानी इसका फैलाव का माप ज्ञात करने के लिए अपन क्या निकालेंगे? अपकिरण के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, एक एग्जाम्पल लेते हैं। मान लेते एक परिवार एक नदी पार करता है, ये नदी हो गई, ठीक है। अब क्या है, इस परिवार को नदी पार करने के लिए, यहाँ परिवार है एक फैमिली, उसको नदी पार करने के लिए यहाँ से इधर नदी पार करनी है। ठीक है, अब उन्होंने क्या किया, एवरेज निकाल लिया फैमिली का, दो चार मेंबर है फैमिली के अंदर, उनका एवरेज निकाल लिया, किसी की छह फीट हाइट है, किसी की पाँच फीट है, किसी की पौने छह फीट है, किसी की साढ़े पाँच फीट है। उन्होंने एवरेज निकाल लिया कि अपने परिवार की हाइट पाँच फीट है। ठीक है, फिर बाद में उन्होंने जो नदी है उस नदी की जो औसत गहराई है उसकी औसत गहराई का औसत निकाल लिया। भाई हो सकता है यहाँ पर दो फीट हो, तीन फीट हो या चार फीट हो, पाँच, जो भी उन्होंने एवरेज निकाल लिया नदी की गहराई का, और नदी की गहराई का एवरेज आ रहा है चार फीट।
ठीक है, उन्होंने क्या थोड़ा थोड़ा बहुत सांख्यिकी माध्य का पता था, कुछ पढ़ा हुआ था, तो उन्होंने क्या किया कि अपने परिवार की हाइट है एवरेज पाँच फीट और नदी की गहराई है एवरेज, औसत गहराई है चार फीट, तो अपन तो आराम से नदी को पार कर सकते हैं। उन्होंने क्या किया कि नदी में पार करनी, यहाँ से उतर गए नदी पार करने के लिए। अब धीरे धीरे क्या हुआ कि नदी यूँ जैसे मान लो यहाँ पर दो फीट गहरा, यहाँ पर तीन फीट, यहाँ चार फीट, यहाँ आते आते आठ फीट हो गए मान लेते हैं, यहाँ फिर पाँच फीट, तीन फीट, दो फीट, एक फीट यूँ है। तो नदी की गहराई यूँ है, या हो सकता है अचानक गहराई हो फिर नहीं हो। तो यहाँ पर जैसे एवरेज यहाँ मान लेते हैं आठ फीट गहराई हो गई, तो इस केस में क्या होगा, जैसे मान लो परिवार चला तो आठ फीट को आते आते पूरा परिवार डूब गया उसमें। अब इससे ये देखो आप, पाँच फीट एवरेज से तो ज्यादा था, लेकिन फिर भी परिवार डूब गया ओनली सांख्यिकी माध्य के आधार पर। यदि वह जो फैलाव था या कितना डिफरेंस था, उसका चार फीट डिफरेंस है, उससे कितना चार फीट एवरेज आ रहा है नदी की औसत गहराई, ठीक है, उससे जो आठ फीट उसका कितना डिफरेंस है, उसके प्रत्येक जो गहराई है नदी की, उससे यदि अपकिरण का उसका डिफरेंस ज्ञात कर लिया जाता तो वो परिवार बच जाता। इसका मतलब यह है कि अपकिरण का माप यूँ कहता है कि जो एवरेज है उससे प्रत्येक मूल्य कितना प्रत्येक मूल्य से कितना डिफरेंस है, कितना प्रसार है, कितना फैलाव है, कितना वितरण है, ठीक है। तो इसके माप को अपन क्या कहेंगे, अपकिरण कहेंगे। एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं। मान लेते हैं इंडिया क्रिकेट टीम में बहुत अच्छे खिलाड़ी थे, सचिन तेंदुलकर, युवराज सिंह और एक वीरेंद्र सहवाग, ठीक है। तीनों ने पाँच पारियाँ खेली। सचिन ने रन बनाए, मान लेते सचिन ने रन बनाए, एक पारी में अड़तालीस बनाए, एक में उनचास बनाए, एक में पचास बनाए, मान लेते पचास पचास रन बनाए प्रत्येक पारी में सचिन ने। यहाँ भी पचास रन बनाए, यहाँ भी फिफ्टी लगाई, यहाँ भी फिफ्टी लगाई और यहाँ भी फिफ्टी लगाई, प्रत्येक मैच में फिफ्टी लगाई सचिन तेंदुलकर ने। अब बात करते हैं युवराज सिंह की। युवराज सिंह ने एक पारी में बनाए तीस रन, एक में बनाए चालीस रन, एक में बनाए पचास रन, एक में बनाए साठ रन, एक में बनाए सत्तर रन, ठीक है। हो सकता है यहाँ तीस बनाए, उसके बाद में साठ बना दिए होंगे, उसके बाद में सत्तर बना दिए होंगे, फिर एक तीसरी पारी में चालीस बना दिए होंगे, जैसी भी, लेकिन इस प्रकार पाँच पारे खेली। अब बात करते हैं वीरेंद्र सहवाग की। वीरेंद्र सहवाग ने मान लेते एक पारी में तो पच्चीस रन बनाए, एक पारी में जीरो रन बनाए, एक पारी में दस रन बनाए, और एक पारी में मान लेते हैं यहाँ नीचे तीस रन बनाए, और एक पारी में दस, पैंतीस, तीस, पैंसठ, एक पारी में मान लेते हैं उन्होंने एक सौ पिचासी रन शानदार पारी के लिए और एक सौ पिचासी रन बनाए।
अब इस केस में देखते हैं अपन यहाँ कितना एवरेज निकल रहा है। अगर एवरेज की बात करें कि ए, उस एक सीरीज में पाँच मैचों में कितने रन बनाए सचिन तेंदुलकर, तो उन्होंने बनाए हैं एक दो तीन चार पाँच, दो सौ पचास रन बनाए और एवरेज निकल गया प्रत्येक पारी का पचास। ठीक है, युवराज सिंह की बात करें तो उन्होंने 250 रन बनाए और एवरेज निकल के आया सत्तर, एक सौ बीस, एक सौ अस्सी, दो सौ पचास, यानी पचास। ठीक है, वैसे वीरेंद्र सहवाग ने 250 एवरेज निकल के आया, तीनों का एवरेज सेम है। ठीक है, लेकिन इसके आधार पर अपन ये तीनों ने प्रत्येक सीरीज में इस प्रकार पाँच मैचों में ये रन बनाए, तीनों का एवरेज पचास का आ रहा है। ठीक है, लेकिन इससे यह साबित हो सकता सबसे अच्छा कौन खेला? सचिन तेंदुलकर, क्योंकि उन्होंने प्रत्येक पारी में रन बनाए, प्रत्येक मै-, प्रत्येक मैच में उन्होंने अपना बहुत अच्छा योगदान दिया। ठीक है, इसके बाद में बात करते हैं युवराज सिंह की, क्योंकि उसका जो डिफरेंस है ये देखो, इसका जो पचास है, जैसे मान लो जो एवरेज से कितना डिफरेंस है, जीरो। ठीक है, बात करते हैं युवराज सिंह की। युवराज सिंह का यहां देखो कितना डिफरेंस है, यहां एवरेज से बीस रन कम बनाए थे, यहाँ एवरेज से दस रन कम बनाए थे, यहाँ डिफरेंस नहीं, यहाँ दस रन ज्यादा बनाए एवरेज से और यहाँ बीस रन ज्यादा बनाए एवरेज से। ठीक है, तो सबसे कम प्रसार कहां पर हुआ? सचिन तेंदुलकर की पारियों में। इसका मतलब सबसे अच्छा कौन खेला? सचिन। ऐसे बात करते हैं वीरेंद्र सहवाग की। वीरेंद्र सहवाग का एवरेज पचास है या पच्चीस, यहाँ पर माइनस पचास का डिफरेंस हो गया, यहाँ पर माइनस चालीस का डिफरेंस है, यहाँ पर देखो आप एक सौ पिचासी, ठीक है, ये हो गया एक सौ पैंतीस का डिफरेंस, ज्यादा बनाए एवरेज से, और यहाँ पर माइनस बीस का डिफरेंस। तो यहाँ फैलाव कितना है? सबसे कम डिफरेंस जीरो, सबसे ज्यादा डिफरेंस जीरो। ठीक है, इसके बाद में सबसे अच्छा खेला सचिन तेंदुलकर। इसके बाद नंबर दो की बात करते हैं, यहां पर देखो युवराज सिंह, सबसे अधिक डिफरेंस माइनस बीस का है और सबसे कम डिफरेंस जीरो का है। यानी प्रसार कितना हुआ? माइनस बीस टोटल प्रसार की बात करें तो यहाँ पर जीरो का प्रसार है, यहाँ माइनस बीस का प्रसार है, यानी बीस का डिफरेंस है टोटल, माइनस बीस से जीरो, बीस का डिफरेंस है। बात करते हैं वीरेंद्र सहवाग की, यहाँ पर देखो, यहाँ पर डिफरेंस आ रहा है, यहाँ जीरो रन बनाए यानी माइनस पचास टू, बेस्ट कितना डिफरेंस है? एक सौ पैंतीस का, इसका मतलब एक सौ पिचासी का डिफरेंस है टोटल।
ठीक है, एक सौ पिचासी का डिफरेंस आ गया यहाँ पर। तो इसका मतलब अपकिरण कितना फैला हो रहा, एक सौ पिचासी तक तो रहा वीरेंद्र सहवाग का, 20 तक रहा युवराज सिंह का, और 0 का रहा सचिन तेंदुलकर का। तो सबसे कम फैलाव किसका रहा, सचिन तेंदुलकर की पारी में। इसका मतलब सबसे बेस्ट अच्छा योगदान किसका रहा पूरी सीरीज में, सचिन तेंदुलकर का। तो अतः जो ये फैलाव है इसको अपन किससे ज्ञात करेंगे, इसको ज्ञात करने का जो माप उसको क्या कहेंगे, अपकिरण का माप। ठीक है, अब, अब बात करते हैं Measures of Dispersion, अपकिरण के माप कौन कौन से हैं। Measures of Dispersion, अपकिरण के माप, एक तो लिमिट मेथड के आधार पर है मेजर्स, एक तो लिमिट के आधार पर methods, lipid method, limits method, ठीक है, लिमिट मेथड्स हो गई, और एक हो जाएगी एवरेज मेथड्स, एवरेज मेथड्स, और तीसरी हो जाएगी एक ग्राफिक मेथड, मेथड। ठीक है, लिमिट मेथड्स कौन कौन सी इसमें, इसमें है एक तो रेंज, रेंज को हिंदी में कहेंगे विस्तार, एक हो जाएगी range, quartile, inter quartile range, इंटरक्वार्टाइल रेंज, हिंदी में कहेंगे इसको इंटर अंतर, अंतर चतुर्थक विस्तार, अंतर चतुर्थक विस्तार, ठीक है। एक हो जाएगी परसेंटाइल रेंज, यानी शतमक विस्तार, और एक हो जाएगी क्वार्टाइल डेविएशन, क्वार्टाइल डेविएशन, चतुर्थक विचलन, ठीक है। मेथड्स के लिमिट के आधार पर बात करें तो अपन टोटल चार कैटेगरी में डिवाइड करेंगे। एक तो रेंज विस्तार, एक है इंटर क्वार्टाइल रेंज अंतर चतुर्थक विस्तार, और एक है परसेंटाइल रेंज शतमक विस्तार, और एक है क्वार्टाइल डेविएशन चतुर्थक विचलन। अब बात करते हैं अपन एवरेज के आधार पर। एवरेज में है एक तो मीन डेविएशन और इसको बोलते हैं माध्य विचलन, और एक होता है स्टैंडर्ड डेविएशन। स्टैंडर्ड डेविएशन को हिंदी में कहेंगे परमाप विचलन, ठीक है। ग्राफिक मेथड में है एक लोरेंज कर्व, लोरेंज वक्र, वक्र कैसे लिखेंगे, वक्र, लोरेंज कर्व, ठीक है। इस प्रकार अपन क्या करेंगे, अपकिरण के माप को लिमिट्स के आधार पर बांटेंगे, एक एवरेज मेथड्स के आधार पर और एक ग्राफिक मेथड के आधार पर। लिमिट्स मेथड में रेंज हो गया, एक इंटर क्वार्टाइल रेंज, एक परसेंटाइल रेंज और एक क्वार्टाइल डेविएशन। अब एवरेज मेथड्स की बात, एवरेज मेथड्स की बात करें तो मीन डेविएशन हो गया और एक स्टैंडर्ड डेविएशन हो गया, और ग्राफिक मेथड में लोरेंज कर्व। इनमें इंपॉर्टेंट है, ठीक है, मीन डेविएशन भी है, क्वार्टाइल डेविएशन भी है, ठीक है। अब क्रम से अपन विस्तार से अपन शुरुआत करते हैं इसके आगे, ठीक है।